हर हर गंगे नमामी गंगे और आज आप देखेंगे तो शर्धालियों की आज भी जो भीड़ है और चलिए आपको दिखाते हैं कैसे एक महिला जल पर ही बन गई और भाई गंगा जी के बहाओ की और जल इसतर की बात करूं तो बहुत ही जादा बढ़ गया चलिए वीडियो म पूरी डूब गई है और देखें शर्धालों गंगा जी में डुपकी लगा रहते हैं लेकिन बहाओ देख लिए आप कितना ज्यादा तेज है और बिना जंजीर पकड़े तो आप गंगा जी में डुपकी लगा ही नहीं सकते इस तरफ मैं आपको बहाओ दिखा देता हूँ देखें आप कितना ज्यादा तेज बहाओ है इस तरफ का और सुबह सुबह आज भी हलकी फुल के रिम जिम रिम जिम बारिश हुई है लेकिन लाए जना ही है जन्जीर को हमेशा पकड कर रखें रखें कि यहीं का वो द्रिष्टा जाह महिला जल पर ही बनती है चलिए अभी आपको हम यह पूरा द्रिष्ट दिखाते हैं और इस तरह से मतलब करने लगी काफी जो श्रद्धाल हो है वह इन्हें देखने लग गए देखें हर्की पैडिक हम पूरा देखें उपर पुल से ज्रीष डेके यहां आपको बाद बतारता वह यहां पर हुआ था अब इमापको इधर इसी भी दिखाता हूं तो आप देख सकते हैं सिर्फ एक ही पैड़ी दिखाइबिया आप इससे जो है अंदाधा लगा सकते हैं कितना तेज जल सतर बढ़ा है और कितना तेज जो है गंगा हो चुका है कि इसलिए गंगा जी में डुपकी लगाते हुए हमेशा जो है अलाइट रहे इधर भी देखेंगे तो आप दो ही पैड़ी दिखाई दे रही है वरना यहां पर चार पैड़िया जो है जाने के लिए दिखाई देखी यह वाला द्रिश्य जो मैं आपको कहा रहत देखें यह महिला किस तरह थे गंगा जी में डुपके लगा थी कि काफी श्रधालो जो है इन्हें देखने लग गए ते देखा भी मैंने आपको यह द्रिश्य दिखाया ब्रह्मकुन्धर की पैड़ी की तरफ आपको भाई लेकर चल रहे हैं यहां पर आपको द्रिश्य दिखाते हैं तो देखेंगे आज श्रधालो की थोड़ी संख्या में वृत्य हुई है और देखें श्रधालो का भी जो है आना जो है लगा हुआ है अभी भी देखें के भी आज जादा सुबह से ही जितने भी घाट है हर घाट पर जो है स्रधालो की थोड़ी संख्या जो है पहले के मुकाबले ज्यादा है नाई घाट में आपको लेकर रहे हैं देखें नाई घाट का आपको जो है यह पूरा द्रिशी दिखा रहा हुँ तो आप नाई और देखें किस तरह श्रधालो जो है फोटो और सेलफी जो है घंगा जी में खड़े उकर किलिक करवा रहे हैं देखें इधर से आपको अस्ती परवाव घाट का मैं द्रिश्य दिखाता हूं और इधर भी देखें लेकिन आप बहाओ देखेंगे एक बार देखेंगे आज जितने भी जिधर भी घाट है हर तरफ जो है गंगा जी का बहाओ बहुत ही ज़्यादा तेजे यह देखेंगे गामा वाले भाई सब श्रधालू जो है एक साथ आए और एक साथ देखें हर की पैड़ी पर फोटो किचवा रहे हैं आगे की तरफ आपको लेकर चलों देखे के भागी रती से तो की तरफ तो यहां देखें कितने ज्यादा श्रधालों की भीड़ अब जैसे कि मैंने आपको बताये ता दूसरे राज्यों से जो है बहुत ही ज्यादा श्रधालों आ रहे हैं गंगा जी में आस्ता की डुपकी लगाने के लिए मैं आपको सुबे रुकना चाहते हैं तो आप रुक भी सकते हैं और अगर होटल वेगरा या कोई धरम शाला लेना चाहते हैं तो आपको बड़े ही अराम से हरी द्वार में होटल और धरम शाला अभी मिल जाएगा क्योंकि अभी उतने ज्यादा श्रधालों नहीं है और कोई भी तरह की दिक लगाये जाएगी यह देखे हम यहां से आपको पुल के उपर से दिरिशे दिखा रहे हैं श्रधालों देखे अभी भी जो है श्रधालों को आना लगा हुआ इससे यह कह सकते हैं आज जो है हर्की पैड़ी पर भीट जादा होने वाली है और देखे पुल देखिए आप औ देखे शीव घाट से थोड़ा आगे चलते हैं तो आप देखेंगे इस तरफ देखेंगे आप तो श्रधालों की भीट जाद है क्योंकि यहां पर थोड़ा जो पौड़ी बनी हुए है वो पौड़ीों की हाइड थोड़ी उंची है और इधर जो है देखे बहाओत होते है लेकिन यहां पर पौड़ी उचे होने की वजए से श्रधालों इस तरफ जो है गंगा जी में ज्यादा डुपकी लगा रहे हैं लेकिन हाँ जंजीर को भाई पकड़ के रखे बार बार मैं आपसे यह कहता हूँ जो भी श्रधालों आ रहे हैं दूसरे राजियों से तो गं सब्सक्राइबर से हमसे पूछा था दोनों टायम के आर्ती का हमें जो है समय बता दीजे तो देखिए मौरनिंग की आरती साड़े 5 बजे होती है और शाम की आरती है वो अब साथ बजे होती है सुबा की आरती में ज़्यादा श्रत धालों नहीं होते हैं ज़्यादा भीड़ नहीं होते हैं सुबा की आरती आप बड़े ही अराम से देख सकते हैं लेकिन शाम की आरती की बात करूँ तो शाम की आरती में बहुती ज़्यादा श्रत धालों की भीड़ होती है और काफी जादा पुलिस पर सार्शन को भी अलट कर दिया जाता है और संजय पुल को जो है बंद कर दिया जाता है आप उस पुल के ओपर से जो है साम के समय आरती नहीं देख सकते हैं और अगर आपको साम की आरती हरकी पैड़ी पर देखनी है तो आप जो है पांच बजे प बागी आपको हमसे कुछ भी पूछना हो आप हमसे कॉमेंट करके जो है पूछ सकते हैं बागी आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें शेर करें हमारे यूटुब चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दीजी मा गंगा जी के दर्सन करिए हमारे चैनल के माध्यम से हर हर गंगे नमामी गंगे